Guys welcome to Target Sarkari Naukri. मैं होशियाद अली। उत्तर प्रदेश के सरकारी स्कूलों में सहायक अध्यापकों की भर्ती के लिए, असिस्टेंट टीचर्स के रिक्रूटमेंट के लिए साल 2020 का सुपर टेट आपके लिए आ रहा है। ये सुपर टेट जूनियर लेवल के लिए होगा, जिसमें कक्षा 6 से कक्षा 8 तक के सहायक अध्यापकों के 4300 पदों के लिए ये परीक्षा कराई जाएगी। जानेंगे पूरी डिटेल को इस परीक्षा के बारे में, आपकी आयु सीमा क्या होनी चाहिए, शैक्षणिक योग्यता यानी कौन-कौन अभ्यर्थी इन पदों पर अपना आवेदन दे सकते हैं, जानेंगे इसका पूरा Syllabus क्या है और इसके साथ Syllabus के अकॉर्डिंग आपकी रणनीति स्ट्रैटेजी किन सब्जेक्ट को लेकर क्या होनी चाहिए, कौन से सब्जेक्ट ज़्यादा स्कोरिंग है। यूपी टेट का एग्ज़ाम सुपर टेट से पहले होगा 2020 वाला या बाद में होगा, इन सारी चीज़ों को एक एक करके डिटेल में डिस्कस करेंगे। आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को आप लाइक कर दीजिए और जो लोग SuperTET2020 की तैयारी करना चाहते हैं हमारे चैनल से जुड़कर, उनके लिए बता दें कि आज से इस वीडियो के साथ हमारी सुपर टेट के Syllabus के अकॉर्डिंग वीडियोस 2 से 3 सब्जेक्ट के आने शुरू हो जाएंगे। तो इसलिए आप चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए जानते हैं कि SuperTET 2020 में जूनियर के लिए कुल कितने पद हैं और इसमें प्राथमिक के कुल कितने पद आपके लिए आ रहे हैं। तो सुपर टेट की जो परीक्षा है वो 2 लेवल के लिए कराई जाती है। इसमें होता है एक प्राथमिक लेवल, प्राइमरी लेवल, जिसमें कक्षा 1 से 5 तक के टीचर बनते हैं। दूसरा लेवल होता है जूनियर, जिसे हम बोलते हैं, जिसमें कक्षा 6 से कक्षा 8 के टीचर बनते हैं। तो अभी फ़िलहाल जो SuperTET 2020 है वो जूनियर लेवल के लिए, यानी कक्षा छः से छः से 8 तक के पदों के लिए जो सहायक अध्यापकों की भर्ती की जाएगी, सुपर टेट उन्हीं के लिए आ रहा है, यानी जूनियर सुपर टेट होने वाला है इस बार। और कुल पद जो है उसमें 4300 पद आ रहे हैं आपके लिए। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या प्राथमिक के यानी प्राइमरी लेवल के लिए जो है कोई पद नहीं आ रहे हैं अभी भर्ती के लिए। देखिए, जो उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री हैं उन्होंने क्लियरली कहा है, क्योंकि इससे पहले जो प्राथमिक लेवल की या प्राइमरी लेवल की जो भर्ती परीक्षा हुई है वो है उनहत्तर हज़ार। उनहत्तर हज़ार अभी कोर्ट में विचाराधीन है। जब तक ये भर्ती क्लियर नहीं हो जाती है तब तक प्राथमिक लेवल के जो है या प्राइमरी लेवल की कोई भर्ती नहीं कराई जाएगी। तो जैसे ही ये क्लियर होगी तो आपके लिए 50,000 से ज़्यादा पद प्राइमरी के लिए अभी खाली है। तो उनहत्तर हज़ार प्राइमरी लेवल कंप्लीट या क्लियर या फिर एक तरीके से नियुक्ति के बाद में, इन सभी अध्यापकों की नियुक्ति के बाद में प्राथमिक के लिए अगली जो भर्ती आएगी उसमें 55,000 पद हैं। ये पहले ही आप जान चुके हैं, जनवरी में ये खबर पहले ही आ चुकी है। और जूनियर के लिए आप देख रहे हैं डेली कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ खबर आ ही रही है। तो जूनियर की तो कंफर्म है, इसके लिए सितंबर से जो है आवेदन, इसका नोटिफिकेशन भी आपको मिल जाएगा।
इसमें अगर हम बात करें जूनियर सुपर टेट की, जिसमें तैंतालीस सौ पद आपके लिए आ रहे हैं, इसमें प्रधान अध्यापक और सहायक अध्यापक इन दो पदों के लिए भर्ती आएगी, जो कि आपके उत्तर प्रदेश के जो अशासकीय सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल होते हैं उनके लिए ये भर्ती की जा रही है। और इसके लिए आपके पास योग्यता क्या होनी चाहिए, तो आपके पास ग्रेजुएशन 50%, ग्रेजुएशन में जो है स्नातक में आपके 50% होनी चाहिए। साथ ही जो है बीटीसी या डीएलएड आपके पास होना चाहिए या बीएड, तीनों में से एक। और आपका UP TET, UP TET junior level का क्लियर होना चाहिए, क्योंकि ये जूनियर लेवल का सुपर टेट है। अगर ये क्लियर नहीं है तो आपका सी टेट जूनियर लेवल का क्लियर होना चाहिए। तो जिनके पास ये अर्हता है, ये एलिजिबिलिटी है, योग्यताएं हैं, वो इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। और आयु सीमा इसमें मिनिमम एज 21 वर्ष और मैक्सिमम जो है 40। इसके आवेदन बहुत दिन से कहा जा रहा है कि इसके लिए जो 4300 पदों के लिए जो आवेदन है वो सितंबर महीने से शुरू होंगे, यानी अगले महीने आपको इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। और इसके लिए पहले से ही देखिए, कोई भी भर्ती होती है उस भर्ती के आने से पहले ही जो न्यूज़ आने लगती हैं वो एक्चुअली बिल्कुल ठीक होती हैं, क्योंकि हमने जो पिछली भर्तियों में पढ़ाया है आपको, जो उनहत्तर हज़ार में पढ़ाया, एल टी ग्रेड में पढ़ाया, उससे पहले आपको तैयार करना होता है। लगभग 2 से 3 महीने पहले आपको अंदाज़ा हो जाता है कि ये परीक्षा होने वाली है। इसीलिए आपको यहाँ सचेत किया जा रहा है, अगर अभी से आप पढ़ेंगे सुपर टेट एग्ज़ाम के लिए, अपनी तैयारी को शुरू करेंगे, तब तक 3 महीने आपके लिए सफिशिएंट रहेंगे उस एग्ज़ाम को प्रिपेयर करने के लिए। तो आप अभी से बिल्कुल तैयारी में लग जाइए। उनहत्तर हज़ार जो भर्ती परीक्षा हुई थी उसकी अगर हम बात करें, उसमें आपको जो है कुल 150 नंबर का पेपर था, जिसमें प्रश्न 185 प्रश्न थे और 150 ही आपके यहाँ पर मिनट्स थे, ठीक है। और इसमें जो है बहुविकल्पीय ऑब्जेक्टिव टाइप का ये पेपर हुआ था। ये हम बात कर रहे हैं कि इसकी उनहत्तर हज़ार, उनहत्तर हज़ार जो शिक्षकों की भर्ती अभी चल रही कोर्ट में विचाराधीन है वो अभी, ठीक है, उसमें ये प्राइमरी लेवल के लिए हुई थी। तो इसमें आप एक बार अगर सिलेबस को देखें, पहले इसका डिस्कस करेंगे, फिर आएंगे जो जूनियर सुपर टेट है उसके सिलेबस पर। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये इसका पाठ्यक्रम है, इसका सिलेबस है, बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर सिलेबस था इसका। और इसी तरह से बिल्कुल सुपर टेट जूनियर लेवल के लिए भी क्लियर ही आपका बिल्कुल एक एक टॉपिक बताया हुआ होगा कि किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस आएंगे सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो यहाँ आप देख पा रहे हैं, ये देखिए यहाँ पर आप देखें भाषा के लिए जो लैंग्वेज, इसमें 40 क्वेश्चन के लैंग्वेज, 40 क्वेश्चन लैंग्वेज के आएंगे। इसमें 3 भाषाएं, एक हिंदी भाषा, संस्कृत भाषा और अंग्रेजी भाषा। इन तीनों भाषाओं की व्याकरण, ग्रामर आएगी, ग्रामर के क्वेश्चंस आएंगे, अपठित गद्यांश पद्यांश दोनों पूछे जाएंगे। और इसमें जो है देखिए व्याकरण और अपठित गद्यांश पद्यांश जो है, और ये ग्रामर है और कॉम्प्रिहेंशन, यानी हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी, इन तीनों के 40 मार्क्स की जो है लैंग्वेज पर बात की लैंग्वेज के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और इसमें सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे देखिए, सिलेबस बताना ज़रूरी इसलिए है क्योंकि लगभग 70% जो सिलेबस आपका जूनियर सुपर टेट का वो सेम ही रहने वाला है। तो भाषा की पकड़ आपके ऊपर होनी चाहिए, आपको होनी चाहिए भाषा के ऊपर आपकी पकड़। तो इसमें अगर आप हिंदी की बात करें तो हिंदी में ज़्यादा क्वेश्चंस आएंगे, 20 क्वेश्चंस हिंदी के रहेंगे। और इसमें अगर हम बात करें संस्कृत की तो संस्कृत में आपके 10 क्वेश्चंस रहेंगे। और अगर हम बात करें इंग्लिश की तो इंग्लिश में 10 क्वेश्चंस रहेंगे। टोटल 40 क्वेश्चंस आएंगे इन तीनों लैंग्वेज को मिला करके। दूसरा सब्जेक्ट है आपके लिए, तो यहाँ मार्क कर लीजिए इनको। दूसरा सब्जेक्ट आपके लिए विज्ञान है, साइंस है। साइंस के आपसे 10 प्रश्न पूछे जाएंगे। इसमें जो नॉर्मल हमारे दैनिक जीवन में जो विज्ञान है, इसमें टॉपिक के नाम क्लियरली मेंशन किए गए हैं। यहाँ देखिए, गति, मोशन यानी फोर्स, बल, एनर्जी यानी ऊर्जा और दूरी, ये क्या है। यहाँ पर देखिए प्रकाश है, ध्वनि है और जीवों की दुनिया, मानव शरीर स्वास्थ्य, स्वास्थ्य पोषण, पर्यावरण, प्राकृतिक संसाधन, पदार्थ एवं अवस्थाएं। एक तरीके से यहाँ पर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो तीनों के क्वेश्चंस पूछ लिए गए हैं, तो याद रखिएगा। इसमें सबसे ज़्यादा आएंगे आपके भौतिक के प्रश्न, ठीक है। भौतिक विज्ञान के 4 से 5 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे इसमें। और रसायन की बात करें केमिस्ट्री की, तो इसमें 1 से 2 क्वेश्चन केमिस्ट्री के रहेंगे या 3 से 4 इसमें किसके रहेंगे, बायो के रहेंगे। अगला सब्जेक्ट आपके लिए है गणित, स्कोरिंग है, तो सबसे ज़्यादा भाषा हुई स्कोरिंग। और एक ये है, ये फ्री के नंबर आपके लिए होते हैं एक तरीके से, अगर आपको ये मैथमेटिक्स आता है तो। इसमें गणित में देखिए ये टॉपिक्स आपके लिए हैं, या आप देख सकते हैं यहाँ पर डायरेक्टली। और पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन, एक तरीके से ये आप कह सकते हैं जो जनरल स्टडीज़ इसको बोल सकते हैं, सामान्य अध्ययन भी इसको बोल सकते हैं, क्योंकि इसमें पृथ्वी की संरचना ये टॉपिक कहाँ जाएगा, ज्योग्राफी में, नदियाँ कहाँ जाएगा, ज्योग्राफी में, महाद्वीप ज्योग्राफी में, प्राकृतिक संपदा इन्वायरमेंट का भी हिस्सा है, ये ज्योग्राफी का भी हिस्सा है। तो ज़्यादातर ये सब ज्योग्राफी के टॉपिक्स दिख रहे हैं। और यहाँ पर आइए स्वतंत्रता संग्राम, यानी इसका मतलब कहने का यहाँ क्या है, ये आपसे यहाँ <clears throat> सॉरी इतिहास के बारे में पूछ लिया गया है, ठीक है। इतिहास में भी कौन सा, आधुनिक भारत का हिस्सा, इंडियन पॉलिटी के बारे में पूछ लिया गया है, इंडियन पॉलिटी, यातायात, सड़क सुरक्षा, भारतीय अर्थव्यवस्था, इकोनॉमी के बारे में भी पूछ लिया गया है। और यहाँ पर आर्ट एंड कल्चर भी आ गया है और इन्वायरमेंट भी आ गया है। यानी ये पूरा जीएस वाला मॉडल है जिसको किस नाम से बोला गया, पर्यावरण एवं सामाजिक अध्ययन। ये इसके 10 क्वेश्चन इसमें बोले गए हैं, ठीक। देखिए ये जो प्रारूप है ये जूनियर के लिए यहाँ तक बिल्कुल सेम हो सकता है। अब नेक्स्ट देखिए, तो आगे अगर जूनियर सुपर टेट वाला जो सिलेबस होगा उसमें शिक्षण कौशल में सामाजिक विज्ञान की बात हो, चाहे पर्यावरण की बात हो या भाषा की बात हो, उनमें कुछ कुछ चीज़ें बिल्कुल सेम रहेंगी, सिलेबस बिल्कुल सेम रह सकता है आपका। यहाँ देखिए शिक्षण की विधियाँ, शिक्षण के अधिगम के सिद्धांत, भारतीय समाज एवं प्रारंभिक शिक्षा, ये 10 नंबर का आपसे शिक्षण कौशल पे क्वेश्चन आएंगे। बाल मनोविज्ञान के 10 क्वेश्चन आएंगे और ये बाल मनोविज्ञान सब वही है जो आप पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है। और ये देखिए यहाँ पर सामान्य ज्ञान और समसामयिक घटनाएं, इस नाम से भी अलग अलग मेंशन कर दिया गया है। तो इसमें करंट अफेयर्स की घटनाएँ आपसे सारी पूछी जाएंगी। करंट अफेयर्स यानी तीस नंबर ये और दस नंबर वो, यानी फोर्टी मार्क्स तो आप यहाँ से यही कह सकते हैं। और फोर्टी मार्क्स में भी अगर हम उस विज्ञान को भी शामिल कर लें तो फिफ्टी मार्क्स का लगभग क्या हो जा रहा है आपके यहाँ सर, ये जीएस का पोर्शन जो आप लोग को हम पहले पढ़ा चुके हैं। तार्किक ज्ञान में रीजनिंग आपके लिए है, यहाँ पर रीजनिंग के पाँच क्वेश्चन है, टॉपिक्स आपके सामने हैं, ठीक है। तो एटलीस्ट इन इन जो Syllabus आपका प्राइमरी का है, इस Syllabus को तो आप ज़रूर देखेंगे। आप कहेंगे कि ये प्राइमरी का है, जूनियर में नहीं आएगा ये, तो भी उसके लिए भी आपको कन्फ्यूज़न दूर कर देते हैं। देखिए सूचना तकनीकी यानी कंप्यूटर और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के क्वेश्चंस आएंगे, बेसिक कंप्यूटर के क्वेश्चंस यहाँ पाँच पूछे जाएंगे और जीवन कौशल के इसमें दस क्वेश्चन आपके आने वाले हैं। इसका पीडीएफ आप हमारे टेलीग्राम से डाउनलोड कर सकते हैं। अब बात करते हैं जूनियर की। तो यहाँ पर सेक्शन का डिवीज़न हो सकता है, जिस तरह से आप यूपी टेट का एग्ज़ाम देते हैं। यूपी टेट में भी दो लेवल हैं, एक प्राइमरी और एक जूनियर लेवल। तो इसमें जूनियर लेवल जो कक्षा छः से आठ तक के लिए होता है, इसमें आपने देखा होगा, हम यूपी टेट की बात कर रहे हैं यहाँ पर, ये यूपी टेट को आपको यहाँ पर शो किया गया है। यूपी टेट में आप यहाँ देख पा रहे हैं जो सिक्स टू एट के लिए जूनियर लेवल का एग्ज़ाम होता है, उसमें गणित और विज्ञान शिक्षक के लिए, गणित और विज्ञान शिक्षक के लिए साठ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और अगर आप किससे हैं, आर्ट से हैं, तो आपको सामाजिक अध्ययन या सामाजिक विज्ञान शिक्षक के लिए सामाजिक अध्ययन के क्वेश्चंस साठ क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर अगर आप गणित के और विज्ञान के शिक्षक बनेंगे, यानी जूनियर का जो एग्ज़ाम है वो किन के दो वर्गों में बटा हुआ है, एक तो गणित विज्ञान वाला हो गया एक वर्ग, दूसरा वर्ग हो गया एसएसटी के लिए, तो दो वर्ग हैं आपके लिए। यहाँ पर तो तीस तीस क्वेश्चन आप मैथ्स के मान सकते हैं, तीस क्वेश्चन यहाँ पर किसके, विज्ञान के मान सकते हैं। तो ये एडिशनली आपको जो जिस तरह से हमने प्राइमरी का पेपर देखा था, उसी में आप कह सकते हैं कि इसमें उस पेपर में एक सौ पचास नंबर के पेपर में इनके लिए अलग से जो है, अलग से सेक्शन को मेंशन किया जाए, यानी गणित के और विज्ञान के क्वेश्चन का क्वेश्चन की ज़्यादा भरमार रहे बाकी सब्जेक्ट्स के मुकाबले, क्योंकि इसमें एक तरीके से आप स्पेशलाइज होना यहाँ शुरू हो जाएंगे। ऐसे ही एसएसटी के आपको सिक्सटी क्वेश्चंस तो नहीं, इससे कम आपको देखने को मिल सकते हैं, लेकिन वो ज़्यादा हो सकते हैं, ठीक है। यानी उस पेपर के रेशियो में एसएसटी के क्वेश्चन ज़्यादा हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर अब डिवीज़न है सिक्स टू एट के लिए, जूनियर के लिए एक तो विज्ञान का वर्ग अलग हो जाता है और सामाजिक विज्ञान का अलग हो जाता है। तो आप ये कह सकते हैं कि जो जूनियर वाला आपका सुपर टेट है उसमें आपको गणित विज्ञान के जो अभ्यर्थी हैं, ठीक है, जो भी सिक्स टू एट के लिए आपको पता है कौन सा साइड है आपका सिक्स टू एट के लिए, जो गणित विज्ञान के लिए अप्लाई करेंगे वो मैथ्स यानी मैथ्स और साइंस पर जो है ज़्यादा फोकस करेंगे अभी से ही, मार्क कर लीजिएगा, अभी से ही करेंगे। और जो सामाजिक आर्ट साइड वाले हैं वो जो है सोशल स्टडीज़, सामाजिक अध्ययन के जो विषय हैं चार, उनको ज़्यादा फोकस मिलेंगे, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे इस चीज़ को और इनको जो है स्पे-, स्पेशली आप पढ़ना शुरू करिए। बाकी जो है इनमें देखिए जो आपके इतिहास, भूगोल, अर्थशास्त्र, नागरिक शास्त्र ये सब आते हैं, वो तैयारी आपकी जो अलग-अलग अभी हमने प्राइमरी लेवल के लिए Syllabus डिस्कस किया है उसमें भी शामिल है वो, ठीक है। ये कोई भी आपकी तैयार की हुई चीज़ कोई भी बेकार कभी नहीं जाएगी। ये भी आपका जो दस नंबर में बीस नंबर मैथमेटिक्स आ रहा है वहाँ भी ये हेल्प करेगा, और जो दस नंबर का विज्ञान पूछा जा रहा है वहाँ भी हेल्प करेगा। तो आप इससे बचिए मत कि हमको स्पेशली बताइए आकर के कि जूनियर के लिए ये सिलेबस रहने वाला है, ठीक है। लगभग बहुत विशाल सिलेबस है ये, प्राइमरी का भी और जूनियर का भी जो आएगा वो भी, ठीक है। तो अभी नोटिफिकेशन इसका आया नहीं है, लेकिन जब आएगा तो और चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बाकी अगर आप प्राइमरी के सिलेबस को देखोगे और जूनियर के को जब देखोगे तो आपको नहीं लगेगा कि कोई सब्जेक्ट आपसे बच रहा है सिलेबस में। बहुत विशाल सिलेबस है और बहुत ही क्लियर सिलेबस मेंशन किया है। जितना सिलेबस में बताया क्वेश्चंस वहीं से पूछे जाएंगे और कोई इतना टफ नहीं है। ज़्यादा ज़रूर है सिलेबस लेकिन टफ नहीं है, इतना याद रखिए। और अगर बात करें यूपी टेट की, अब आप कहेंगे कि बहुत सारे स्टूडेंट एस्पिरेंट ऐसे हैं जिन्होंने टेट क्लियर नहीं है, उनका जूनियर लेवल का किसी का जो है सीटेट नहीं है। तो देखिए अगर ये भर्ती अभी आएगी तो उससे पहले हमने देखा था कि प्राइमरी की जब उनहत्तर हज़ार की भर्ती आई थी उससे पहले यूपी टीईटी करवाया गया था। तो ये भी जो है इससे पहले जो है इस सुपर टेट से पहले यूपी टेट का एग्ज़ाम आपका करवा लिया जाएगा। अगर इसमें अर्हताओं में यूपी टेट मांगा गया है आपके लिए जूनियर लेवल के लिए क्वालिफाई, तो ये सारी चीज़ें भी पहले ही हो जाएंगी, ठीक है। तो ये चीज़ें डिस्कस करनी थी। अभी देखिए नोटिफिकेशन जो सितंबर है, सितंबर के फर्स्ट वीक में हमको इसको देखने को मिल जाए, क्योंकि इसकी खबरें तो बहुत दिन से चल रही हैं तैंतालीस सौ पदों के लिए। ये आप देख लेंगे, यहाँ पर दिखा देते हैं। ये आप देख पा रहे हैं कि एडिट जूनियर हाई स्कूलों में जो है भर्ती जल्दी आने वाली है। और ये देखिए काफ़ी दिनों से इसकी चर्चा है, ये आप डेली न्यूज़पेपर में देखते भी होंगे और बहुत सारे वीडियोज़ आपको देखने को मिलते होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है, यहाँ पर देख पा रहे हैं जो पात्रता बताई हुई है इस एग्ज़ाम के लिए। तो एडिट जूनियर हाई स्कूलों में शिक्षकों और प्रधानाध्यापकों की भर्ती के लिए टीईटी टेट उत्तीर्ण टेट उत्तीर्ण वे अभ्यर्थी जो स्नातक में 50% अंकों के साथ जो है बीएड में उत्तीर्ण होंगे, या फिर जो स्नातक के साथ प्रारंभिक शिक्षा शास्त्र में दो वर्षीय डिप्लोमा डीएलएड बीटीसी या प्रारंभिक प्रारंभिक शिक्षा में जो शिक्षा शास्त्र में चार वर्षीय डिग्री, पूरा क्लियरली यहाँ बताया हुआ है डी बी एल एड। ये देखिए इसमें इसके साथ जो है चार वर्षीय इंटीग्रेटेड जो बीए है या बीएससी उत्तीर्ण होंगे वो जो है इस पद के लिए आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर देख लीजिए पूरा यहाँ बताया हुआ है। तो इसके लिए जो है आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं या इसको इसको हम अपने टेलीग्राम चैनल में अपलोड कर देंगे। इस पूरे ब्राउज़र जो आपने देख रहा देखिए पीडीएफ, इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लीजिए और जो भी है इसका सिलेबस भी इसी में है, ठीक है। तो इनकी तैयारी के लिए आप लग जाइए। अब इसके सिलेबस के अकॉर्डिंग हम सब्जेक्ट्स में स्टडी शुरू कर देंगे। अभी हमने आपको विज्ञान की तीन क्लासेस दी हैं। एक्चुअली वो क्लासेस आपके वार्म अप के लिए हैं, यानी आपको बेसिक टच देने के लिए हैं सब्जेक्ट के लिए। उनकी थोड़ा स्टडी उनकी बिल्कुल डिटेलिंग स्टडी के लिए हम अलग से अब विज्ञान को पढ़ाना शुरू करेंगे। पहले एक बार पूरा ओवरव्यू विज्ञान का दे देते हैं, इसके साथ मैथमेटिक्स और अलग जो सब्जेक्ट्स हैं इनको हम चलाते जाएंगे। बशर्त वो कोर्सेज तभी आप रन करेंगे जब आप उन पर अपना इंटरेस्ट दिखाएंगे, उन पर व्यूज़ रहेंगे, यानी आप लोग पसंद करेंगे उनको। पिछली भर्तियों में भी हमारे द्वारा जो करवाया गया काफ़ी कंटेंट फंसता है, तो इसकी आप चिंता मत करिए। यहाँ पर हम एग्ज़ाम में फंसने की गारंटी नहीं लेते हैं बिल्कुल भी, हम आपको सिखाने की गारंटी लेते हैं। जब हम सिखाते हैं आपको, जब आप सीख जाते हैं तो ऑटोमेटिकली एग्जाम में क्वेश्चंस आप करके ही आते हैं और क्वेश्चंस वो डेफिनेटली जो हम पढ़ाते हैं वो एग्जाम में आपको ज़रूर देखने को मिलेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में।